राम लल्ला के आने की खुशी में चलिए आज राजस्थान की सबसे फेमस sweet dish बनाते हैं। तो सबसे पहले आपको एक बर्तन में तीन कप पानी गर्म कर लेना। सारी चीज़ें आप मेजर करके लोगे ना तो आपकी रेसिपी एकदम परफेक्ट बनेगी। तो तीन कप पानी मैंने रख दिया गर्म होने। चलिए इसे रखते हैं हम साइड में, तब तक हम आगे की तैयारी करते हैं। तो यहाँ पे मैंने कुकर लिया, आप कढ़ाई भी ले सकते हो। इसमें मैं चार बड़े चम्मच घी गर्म होने रख रही हूँ। घी जब हल्का सा मेल्ट होने लग जाए ना तब हम इसमें एक कप डालेंगे। ये है गेहूँ का दलिया, ये कुछ इस तरीके का आता है, lapsi भी बोलते हैं इसको। ये मार्केट में आपको बहुत ही ईजीली मिल जाएगा, इसे ब्रोकन व्हीट भी बोलते हैं। अब एकदम कम फ्लेम पे आपको इसे रोस्ट करना है। कब तक? जब तक कि इसका कलर हल्का ब्राउन नहीं आ जाता तब तक आपको इसे भूनते रहना है। तो आपको भारी तले का बर्तन लेना है और कम फ्लेम पे इसे आप भूनोगे ना तो आपकी lapsi का स्वाद और भी ज़्यादा अच्छा आएगा। अगर आप हाई फ्लेम पे भूनोगे ना तो कलर तो आ जाएगा पर स्वाद वो नहीं आ पाएगा जो lapsi का आना चाहिए। तो भारी तले का बर्तन ले लीजिए, लगातार चलाते रहिए और कम फ्लेम पे इसे आप ब्राउन कलर आने तक भून लीजिए। अभी आप देख सकते हो कितना हल्का हल्का इस पर ब्राउन कलर आने लग गया ना। मैं आपको क्लोज़अप दिखा देती हूँ थोड़ा, आप देख सकते हो हल्का हल्का आने लग गया ना। अभी भी हमें इसे चार से पाँच मिनट के लिए कम फ्लेम पे और भूनना है। तो आपको लगातार चलाते रहे, जब भी भुनना स्टार्ट हो जाए ना उसके बाद तो आपको इसे बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है, वरना वो तले से लग जाएगा और जल भी सकता है। अब यहाँ पे मैंने कुछ कटे हुए ड्राई फ्रूट्स भी डाल दिए, ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसमें साबुत काजू, किशमिश, बादाम वो सब भी डाल सकते हो, बट हमारे यहाँ पे थोड़े ये कम खाते तो मैंने चॉप करके थोड़े बहुत यहाँ पे डाल दिए हैं। अब इसे जब इसका कलर इस तरीके का ब्राउन आ जाए ना तब हम इसमें गर्म पानी डालेंगे। तो मैंने यहाँ पे अभी दो कप ही गर्म पानी इसमें डाला है। मिक्स कर लेंगे और लिड लगा के हम इसे साइड में रख देंगे। अभी हम मैंने कुकर नहीं लगाया, मतलब कुकर को ढंग से बंद नहीं किया, सिर्फ लिड लगा के साइड में रख दिया। अब बाकी का जो एक कप पानी है ना इसमें हम लेंगे एक कप गुड़ और गुड़ को हमें पिघला लेना है। इसकी चाशनी नहीं बनानी है, जस्ट गुड़ अच्छे से पिघल जाए ना उतना ही हमें इसे गर्म करना है। तो अभी आप देख सकते हो गुड़ अच्छे से पिघलना शुरू हो गया है और ये देखिए गुड़ बिल्कुल अच्छे से यहाँ पे पिघल चुका है। तो अगर आप वो नॉर्मल वाला गुड़ लोगे ना, जो वाइट वाला आता है जैसे अभी मैंने आपको यहाँ पे दिखाया है, तो आपकी lapsi का कलर हल्का लाइट आएगा। अगर आप वो काला वाला लोगे ना जो ऑर्गेनिक गुड़ आता है तो lapsi का कलर हल्का डार्क आता है, वो भी मैं आपको दिखाऊंगी। तो यहाँ पे हम बाकी का ये जो पानी है वो छान के डालेंगे ताकि जो भी गंदगी है वो रह जाए। अब इसे मिक्स कर लेंगे। अब मैं कुकर का ढक्कन लगा के इसमें तीन विसल आने दूंगी। तीन विसल में ये दलिया एकदम अच्छे से पक जाएगा। अगर आप कढ़ाई में बना रहे हो तो कम फ्लेम करके ढक्कन लगा के इसे पकने दीजिए जब तक कि इसका पानी अच्छे से सूख नहीं जाता, और आप देखोगे कि आपकी lapsi बहुत अच्छे से बन चुकी है। तीन विसल आने के बाद मैंने फ्लेम को बंद कर दिया था। अभी आप इसका कलर देख सकते हो। अब मैंने इसमें इलायची पाउडर डाल दिया, कुछ कटे हुए नट्स भी यहाँ पे डाल देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पे lapsi का कलर हल्का लाइट, अगर आप चीनी से बनाओगे तो इससे भी ज़्यादा लाइट कलर आएगा।
ये मैंने गुड़ से बनाई है तो इसका कलर ऐसा आया है और खाने में ये बहुत स्वाद लगती है। आप इसे कढ़ी के साथ सर्व कर सकते हो, ये बहुत अच्छे से जाती है। तो रामलला की खुशी में आप भी ये रेसिपी ट्राई कर सकते हो। और हाँ, अगर आप ऑर्गेनिक गुड़ से बना रहे हो, काले वाले गुड़ से, तो इसका कलर कुछ इस तरीके का आता है, आप देख सकते हो ना, बहुत ज़्यादा डार्क आता है। तो अगर आपको डार्क कलर का पसंद है तो आप ऑर्गेनिक गुड़ जो ब्लैक वाला गुड़ आता है उससे बना सकते हो, नहीं तो आप नॉर्मल गुड़ के साथ बनाओगे, स्वाद दोनों का एकदम सेम रहता है, कोई भी फ़र्क नहीं होता है। तो ये रेसिपी आप ट्राई ज़रूर करना।